हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी को फिर से एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, इंडियन आर्मी के तरफ से BRO के नई भर्ती का ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के तरफ से आपकी नई भर्ती जारी किया गया है। और आप सभी को पता होगा कि जो BRO का भर्ती होता है ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है, यानी कि रक्षा मंत्रालय के तरफ से ये वैकेंसी जो है जारी किया गया है, क्योंकि ये रक्षा मंत्रालय का ही एक पार्ट है, डिफेंस का ही ये काफ़ी महत्वपूर्ण पार्ट जो है BRO को माना जाता है। क्योंकि आप सभी को पता होगा कि BRO का जो काम है इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताए थे। BRO के जितने भी कैंडिडेट होते हैं जिनका इसमें सिलेक्शन होता है या जिनका जॉब लगता है, उनका काम होता है सड़क बनाना या रोड बनाना। क्योंकि आप सभी को पता है कि जो इंडियन आर्मी जहाँ पे रहते हैं, जो सीमा एरिया है, जैसे कि भारत चीन का हो गया, भारत पाकिस्तान का हो गया, तो इन सभी एरिया के जो रास्ते होते हैं वे काफ़ी जो है उतार चढ़ाव उसमें होते हैं और काफ़ी ज़्यादा दुर्गम रास्ते भी होते हैं। आप सभी को पता होगा पहाड़ी इलाका, बर्फीला इलाका, तो इन सभी इलाके में जो है रोड बनाने का जो काम होता है ये BRO के कैंडिडेट ही करते हैं। इसमें किसी सिंपल जो है लेबर को या वर्कर को जो है नहीं लगाया जाता है, इसमें BRO के कैंडिडेट को ही जो है जॉब दिया जाता है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों इसी के तरफ से एक नई भर्ती आपका जारी किया गया है। तो कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन और आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तरफ से जारी किया गया है, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताए हैं। और ये वैकेंसी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के लिए आया है, यानी कि BRO के तरफ से ये भर्ती है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है। और आप सभी यहाँ पर देखेंगे 1/2022 दिया गया है एडवर्टाइजमेंट नंबर और यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं border road organisation general reserve engineer force. और यहाँ पे आप सभी देखेंगे वैकेंसी का डिटेल्स जो है दिया गया है। आप सभी को बता दें कि जो ये नोटिफिकेशन आप सभी देख रहे हैं ये एक शॉर्ट नोटिस है, ये जो है एक शॉर्ट नोटिस है, ये फुल नोटिफिकेशन नहीं है, क्योंकि फुल नोटिफिकेशन जो है आपका आने वाला है, ये केवल अभी शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे भर्ती के जो है कंप्लीट डिटेल्स बताए गए हैं। और आप सभी को बता दें इसमें केवल जो मेल कैंडिडेट है वही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट के लिए ये वैकेंसी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बताया गया है केवल मेल ओनली जो है इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो इस नोटिफिकेशन में आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं जो है आपकी पोस्ट कितना है और कौन से जो है पोस्ट है इसके बारे में जानकारी दिया गया है। तो मल्टी स्किल्ड वर्कर के लिए जो है आपका इसमें पोस्ट रखा गया है, जैसे कि देख सकते हैं मेसन मल्टी स्किल्ड वर्कर का है। और इसमें आप सभी देखेंगे जो टोटल आपका पोस्ट है 147 रखा गया है।
यानी कि मल्टी स्किल्ड वर्कर के लिए 147 है, जिसमें करेंट एंड बैकलॉग के लिए यहाँ पे जो है कैटेगरी वाइज अलग अलग अनरिजर्व SC ST OBC और EWS के लिए कैटेगरी वाइज वैकेंसी का डिटेल्स प्रोवाइड किया गया है। इसके बाद आप सभी देखेंगे यहाँ पे multi skilled worker nursing assistant की जो वैकेंसी है इसके बारे में यहाँ पे जानकारी दिया गया है। इसमें 155 जो है आपका टोटल पोस्ट है और टोटल की बात करें यानी कि मल्टी स्किल्ड वर्कर और multi skilled worker nursing assistant की, तो टोटल आपका 302 इसमें पोस्ट रहने वाला है। तो आप सभी कैटेगरी वाइज भी टोटल यहाँ पे पोस्ट देख सकते हैं। इसके बाद आप सभी को बता दें इस नोटिफिकेशन में यहाँ पे जानकारी दिया गया है, the detailed advertisement is available on the website of the Border Road Organisation www.bro.government.in। The candidate willing to apply for above post are advised to refer to the detailed advertisement regarding eligibility criteria etc। दोस्तों आप सभी को बता दें कि ये जो आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं ये एक शॉर्ट नोटिस है, ये फुल नोटिफिकेशन नहीं है। इसका जो फुल नोटिफिकेशन है वह आपको रोजगार जो समाचार पत्र होता है जो प्रत्येक सप्ताह में जारी किया जाता है उसमें आपको देखने को मिलेगा। तो अभी जो है इसका फुल नोटिफिकेशन तो नहीं आया है, लेकिन फुल नोटिफिकेशन इसका बहुत जल्द आपको देखने को मिल जाएगा। आप सभी को बता दें 15 से 20 दिन बाद जो है इसका फुल नोटिफिकेशन आ जाएगा। इससे पहले भी आ सकता है, लेकिन मैक्सिमम टाइम जो है इतना आपका लगने वाला है 15 से 20 दिन। तो दोस्तों 15 से 20 दिन में जो है इसका फुल नोटिफिकेशन BRO के ऑफिशियली साइट पर भी जारी किया जाएगा और इसके अलावा जो रोजगार समाचार पत्र आता है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर, उसमें भी इसका नोटिफिकेशन आएगा। तो उसके बाद जो है आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि अभी जो है इसका फुल नोटिफिकेशन नहीं आया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी BSF constable tradesman की रिटेन एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप सभी के लिए बेस्ट बुक चक्षु पब्लिकेशन का होने वाला है। रिटेन एग्जाम की तैयारी के लिए यह सबसे बेस्ट बुक रहेगा, क्योंकि यह एक कंप्लीट गाइड है जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट देखने को मिल जाएगा और चैप्टर वाइज इसमें काफ़ी सारे प्रश्न भी दिए गए हैं। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं सिलेबस वाइज जो है सभी चैप्टर का यहाँ पे नाम और इससे रिलेटेड काफ़ी सारे प्रश्न आपको इस बुक में देखने को मिलेगा। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, तो आप सभी कंप्लीट गाइड और प्रैक्टिस सेट इन दोनों बुक को परचेज कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, या इसके अलावा आप सभी नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को परचेज कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं कि इस भर्ती की एलिजिबिलिटी क्या रहेगा। तो सबसे पहले एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे आप सभी को बता दें एज लिमिट इसमें 18 से आपका 27 बरस रहेगा और अगर आप सभी OBC candidate है तो आपको 3 बरस का रिलैक्सेशन और SC ST अगर आप कैंडिडेट है तो आपको 5 बरस का छूट इसमें देखने को मिल जाएगा। इसके ऊपर आप सभी को जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप सभी जाकर वहाँ से पढ़ सकते हैं ऑफिशियली साइट पर जाकर।
इसके बाद क्वालिफिकेशन की बात करें, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो आप सभी को बता दें इसमें सिंपली अगर आप 10th pass out है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें 10th पास है तो फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि मल्टी स्किल्ड वर्कर के लिए 10th pass out होना आवश्यक है। इसके बाद आप सभी को बता दें इसमें जो आपका हाइट होता है वह अलग अलग रीजन वाइज जो है मांगा जाता है। तो इसके ऊपर मैं एक अलग से फुल वीडियो बना दूंगा जिसमें हाइट के डिटेल्स आपको बताएंगे। लेकिन आप सभी को बता दें अगर आपका हाइट 160 सेंटीमीटर है मिनिमम तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। हालांकि कुछ ऐसे रीजन्स होते हैं जिनके लिए 158 सेंटीमीटर, 155 सेंटीमीटर इस तरह से मांगा जाता है। तो इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊँगा जिसमें आपको अलग अलग रीजन के हाइट के बारे में जानकारी प्रोवाइड करा दूंगा। तो दोस्तों ये भर्ती जो है काफ़ी अच्छा है, इसका फॉर्म आप सभी ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। हालांकि अभी अप्लाई शुरू नहीं हुआ है, जैसे ही इसका अप्लाई शुरू होगा आप सभी को वीडियो इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।